आप में से बहुत सारे लोगों को scalping की strategy पता है, उन्हें scalping करनी भी आती है, लेकिन इसके बावजूद कुछ ऐसी बेसिक मिस्टेक्स वो लोग करते हैं जिसकी वजह से उन्हें लॉस हो जाता है। तो आज की वीडियो में मैं आपको scalping के कुछ ऐसे हैक्स बताने वाला हूं जिससे आप अपनी scalping को काफी इंप्रूव कर सकते हैं। तो हमारा सबसे पहला पॉइंट है कि जब भी आप scalping कर रहे हैं तो scalping में सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट क्या है? इसमें सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट यह है कि आपको ट्रेड में एंटर करना है और थोड़ी ही देर में प्रॉफिट को लेकर निकल लेना है। लेकिन यहां पर लोग क्या करते हैं, वो ऐसी जगह पर ट्रेड ले लेते हैं जहां पर कोई मोमेंटम ही नहीं है। तो सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है कि scalping कर रहे हो तो ट्रेड तभी लो जब आपको मार्केट में मोमेंटम देखने को मिल रहा है और जब मार्केट किसी एक डायरेक्शन में चल रहा है, ना कि जब मार्केट साइडवेज चल रहा है। वैसे बहुत सारे लोग कहते हैं कि अगर आप scalping कर रहे हैं तो मार्केट अगर साइडवेज भी है तो आप वहां पे भी scalping से प्रॉफिट ले सकते हैं, क्योंकि आपको बहुत छोटे-छोटे पॉइंट्स कैप्चर करने हैं। ये आप बिल्कुल कर सकते हैं, लेकिन इसके लिए ना आपको एक्सपीरियंस होना जरूरी है। तो बेटर है कि जब मार्केट किसी एक ट्रेंड में चल रहा है, किसी एक डायरेक्शन में तेजी से चल रहा है और मार्केट में मोमेंटम है, उसी टाइम पर आप scalping में एंटर करें और उसी टाइम पर प्रॉफिट कमाने की कोशिश करें। अब यहां पर आपके लिए दो प्रो टिप हैं। सबसे पहली तो देखिए, अगर आप scalping कर रहे हैं तो अगर आप किसी स्टॉक में scalping करेंगे तो वहां पर बहुत तेज मोमेंटम आने के चांसेस कम आते हैं, उतनी ज्यादा वॉलेटिलिटी आपको स्टॉक में देखने को बहुत कभी-कभार ही मिलती है। तो बेटर है कि जब भी scalping कर रहे हैं वो किसी ना किसी इंडेक्स में ही करें, चाहे निफ्टी में करें, बैंक निफ्टी में करें या फिर फिन निफ्टी में करें। लेकिन scalping कर रहे हो तो क्योंकि आपको बहुत शॉर्ट टाइम पीरियड में ज्यादा से ज्यादा पॉइंट्स कैप्चर करके मार्केट से निकलना है, तो मार्केट में वॉलेटिलिटी होनी चाहिए, मोमेंटम होना चाहिए, इसलिए इंडेक्स में करोगे तो बेटर रहेगा। यह है हमारी पहली टिप। और दूसरी प्रो टिप यह है कि आपको पता है कि ज्यादातर मार्केट में जो वॉलेटिलिटी हमें देखने को मिलती है वो सुबह जब मार्केट ओपन होता है 9:15 पे और तब से लगभग 10:30 बजे तक हमें ज्यादातर मार्केट में जो मोमेंटम आना होता है, जो मार्केट को बढ़ना होता है, वो इसी टाइम पीरियड में हमें सुबह देखने को मिल जाता है। और इसके बाद अगर देखें तो फिर आपको दोपहर 2 बजे के आसपास आपको दूसरा जो मोमेंटम देखने को मिलता है। तो ये जो सुबह का टाइम पीरियड है इसको बिल्कुल भी मिस मत कीजिए अगर आपको scalping करनी है, क्योंकि इसके बाद जब आप जाएंगे तो वहां पर आपको काफी देर तक हो सकता है कि कोई खास मोमेंटम देखने को ना मिले। तो ये सुबह का जो टाइम पीरियड है और उसके बाद ये जो लंच के बाद का टाइम पीरियड है, इसको मिस मत कीजिए scalping करते वक्त। अब नेक्स्ट पॉइंट समझने से पहले मैं आपको इतनी वेल रिसर्च्ड इंफॉर्मेशन दे रहा हूं, तो इसके लिए कम से कम वीडियो को लाइक कर दो। और इसके साथ ही मेरा आपसे एक सवाल है जिसका जवाब आपने कमेंट बॉक्स में देना है। तो सवाल यह है कि आप इन द मनी में ट्रेड करना प्रेफर करते हो या आज से पहले कर रहे थे, एट द मनी में ट्रेड करना प्रेफर करते हो या आउट ऑफ द मनी में ट्रेड करना प्रेफर करते हो, ये आपने कमेंट बॉक्स में बताना है। और सिर्फ इतना ही नहीं बताना है, इसके साथ ही आपने ये भी बताना है कि आप ऐसा क्यों करते हैं। तो अभी के अभी कमेंट जरूर कर दीजिएगा और हाँ, वीडियो को शेयर भी कर देना।
अब सेकंड पॉइंट है कि आपको पता है कि scalping में सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है टाइम। आपको मिनिमम टाइम के लिए मार्केट में रहना है और वहां से प्रॉफिट खींच के निकाल लेना है। तो अब यहां पे सबसे ज्यादा जरूरी है कि आप कौन से टाइम फ्रेम में scalping करेंगे। तो देखिए, आप 15-20 मिनट या 30 मिनट के चार्ट में तो scalping कर नहीं सकते, एक घंटे के चार्ट में आप scalping कर नहीं सकते। आपके पास टाइम पीरियड बचता है कि आप 5 मिनट के टाइम पीरियड में करें, 3 मिनट के टाइम पीरियड में करें या फिर 1 मिनट के टाइम पीरियड पे करें। अब ज्यादातर लोगों को क्या लगता है कि यार मेरे को जल्दी से मार्केट में एंटर करके निकलना है तो मैं 1 मिनट के टाइम फ्रेम पे scalping करता हूं, जो कि एक बेटर आइडिया है। लेकिन ज्यादातर लोग उस 1 मिनट की कैंडल को ना समझ नहीं पाते, क्योंकि 1 मिनट की कैंडल अगर अभी चल रही है ना तो ये थोड़ी सी बढ़ेगी, आपको लगेगा कि कैंडल तो यार इतनी बड़ी बड़ी होती जा रही है और आप बिना सोचे समझे आपको बड़ी सी कैंडल देखकर आप मार्केट में घुस जाएंगे। लेकिन वो कैंडल होगी 2 पॉइंट्स की, 3 पॉइंट्स की, 4 पॉइंट्स की। इवन मैं आपको बताऊं, ये इतनी बड़ी सी आपको जो कैंडल देखने को मिल रही है ये सिर्फ 4 पॉइंट्स की कैंडल है। और इस चक्कर में क्योंकि आप एनालाइज कर रहे हैं और वहां पे आपको बड़ी सी कैंडल देखने को मिल रही है तो आपको लगेगा कि यार इसमें तो घुस ही जाना चाहिए, जबकि थोड़ी देर में हो सकता है कि वो सारा मोमेंटम नीचे आ जाए। तो इसलिए 1 मिनट की कैंडल को अगर आपको एक्सपीरियंस है तभी आप 1 मिनट की कैंडल पे scalping करें, अदरवाइज आप 3 मिनट या 5 मिनट की कैंडल पे ही scalping करें। उससे ज्यादा टाइम पीरियड पे तो हम scalping कर ही नहीं सकते। तो टाइम फ्रेम का बहुत ज्यादा ध्यान रखिएगा। अब नेक्स्ट पॉइंट है कि देखो, जब आप scalping कर रहे हैं तो scalping में सबसे ज्यादा जरूरी है एक सही स्ट्राइक प्राइस को चूज करना, क्योंकि आपको पता है कि आप शॉर्ट टाइम पीरियड के लिए मार्केट में एंटर कर रहे हैं तो आपको एक ऐसी स्ट्राइक प्राइस को चूज करना चाहिए जिसमें आपको सबसे तेज मोमेंटम देखने को मिले। तो यहां पर मेरी प्रो टिप ये रहेगी कि आप जनरली जब आप scalping कर रहे हैं तो वहां पर आप आईटीएम में ट्रेड करने की कोशिश करें, यानी इन द मनी ऑप्शंस में ट्रेड करने की कोशिश करें, क्योंकि इसमें आपको जनरली ज्यादा वॉलेटिलिटी देखने को मिलेगी, क्योंकि यहां पर जो डेल्टा होता है वो ज्यादा होता है। अगर आपको डेल्टा के बारे में नहीं पता है तो आप हमारा ऑप्शंस के ऊपर हमने एक फ्री कोर्स बना रखा है 6 लेक्चर्स का, उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में देखने को मिल जाएगा। वहां पर हमने सारे कंसेप्ट समझा रखे हैं। लेकिन यहां पर मैं आपको बता दूं कि अगर आप आईटीएम में ट्रेड करेंगे, यानी इन द मनी ऑप्शंस में ट्रेड करेंगे, तो वहां पर आपको ज्यादा मोमेंटम देखने को मिलेगा और आपको scalping के लिए चाहिए ही मोमेंटम, यानी मार्केट में पावर होनी चाहिए और वो तेज चल रहा होना चाहिए। तो इन द मनी ऑप्शंस में क्योंकि ज्यादा डेल्टा होता है तो यहां पर हाई रिस्क हाई रिवॉर्ड के चांसेस ज्यादा होते हैं और आप ज्यादा बेटर यहां पे प्रॉफिट कमा सकते हैं। इसके बाद मान लीजिए अगर आपके पास ज्यादा कैपिटल नहीं है और आप आईटीएम ऑप्शन को बाय नहीं कर पा रहे हैं तो वहां पर आप एट द मनी ऑप्शन को बाय कर सकते हैं, लेकिन out of the money options को यहां पर अवॉइड करें तो वो बेटर रहेगा। बाकी आप अपनी स्ट्रेटजी के हिसाब से भी डिसाइड कर सकते हैं। अब इसके आगे के जो पॉइंट्स है वो और ज्यादा इंपॉर्टेंट है, तो उसको बिल्कुल भी मिस मत कीजिएगा। अब जो नेक्स्ट पॉइंट है ना वो मुझे लगता है कि सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है। इसके बिना तो scalping से पैसे कमाना बहुत ही मुश्किल है और ज्यादातर लोग जो अपना लॉस करवा रहे हैं ना उसके पीछे का रीजन यही है, और वो ये है कि यहां पर आपका जो माइंडसेट है वो सही होना जरूरी है। और यहां पर जो आपका scalping जो लोग कर रहे हैं उनके माइंडसेट और जो नॉर्मल ऑप्शंस ट्रेडिंग कर रहे हैं या नॉर्मल ट्रेडिंग कर रहे हैं उनके माइंडसेट में एक डिफरेंस होना जरूरी है। मतलब हो सकता है कि जब आप इंट्राडे ट्रेडिंग कर रहे हैं, ऑप्शंस ट्रेडिंग कर रहे हैं, तो वहां पर आपको एक डिफरेंट माइंडसेट लेकर चलना है, और जब आप scalping कर रहे हैं तो वहां पर आपका माइंडसेट डिफरेंट होगा। क्योंकि जब आप नॉर्मल ट्रेडिंग कर रहे हैं तो वहां पर हो सकता है कि आप दिन में सिर्फ दो तीन ट्रेड लें और उन दो तीन ट्रेड में ही आप ज्यादा से ज्यादा प्रॉफिट अर्न करने की कोशिश करें। लेकिन जब आप scalping कर रहे हैं तो वहां पर हो सकता है कि आप दिन के दस ट्रेड लेंगे, बारह ट्रेड लेंगे, पंद्रह ट्रेड लेंगे, यानी आपने यहां पर बहुत ज्यादा ट्रेड लेना है। तो अगर यहां पर आपका माइंडसेट चूक गया तो वहां पर फिर समझो लॉस होना ही है। तो यहां पर माइंडसेट सही होना जरूरी है। तो अब वो सही माइंडसेट क्या है, तो देखो इसमें सबसे पहले आपको ध्यान ये रखना है कि आपने दिन में हो सकता है कि आप पंद्रह ट्रेड लेंगे, आप बीस ट्रेड लेंगे, या फिर हो सकता है कि आप दस ट्रेड लेंगे, यानी आप ज्यादा ट्रेड लेंगे। तो यहां पर आपने एक बात तो क्लियर रखनी है कि जब आप मार्केट में मान लीजिए पंद्रह ट्रेड लेने जा रहे हैं तो यहां पर आपके कम से कम छह या सात ट्रेड में आपको लॉस होने के चांसेस होंगे। तो ये पहले से एक्सेप्ट करके रखिए कि छह से सात ट्रेड में तो लॉस होना ही है। तो जब आपको एक ट्रेड में लॉस हो रहा है तो समझ लीजिए ये उन छह या सात ट्रेड में से एक है और उसको जल्दी से जल्दी एग्जिट कर लीजिए, अपने लॉस को बढ़ाइए मत, क्योंकि ज्यादा ट्रेड लोगे, एक ट्रेड में लॉस बढ़ा दिया तो सारा जो कमाया था ना इतने सारे में वो सब एक में चला जाएगा। तो पहले से समझ के रखो कि छह सात ट्रेड में मुझे लॉस होना है, मान के रखो। और जब वो एक ट्रेड में आपको लॉस हो रहा है, आपको समझ आ रहा है कि आपकी स्ट्रेटजी काम नहीं कर रही है, तो वहां पर समझ लो कि ये उन छह सात ट्रेड में से एक है और इसमें मुझे लॉस हो गया, कोई नहीं, नेक्स्ट वाले में प्रॉफिट हो जाएगा। तो इस चीज को आपने पहले ही अपने माइंड में क्लियर रखना है। दूसरा, आपने इस पॉइंट को क्लियर रखना है कि भले ही आपको चालीस या पैंतालीस परसेंट ट्रेड्स में लॉस हो जाए, लेकिन आपको पचास परसेंट से ज्यादा सही होना पड़ेगा। तो अगर कोई स्ट्रेटजी आपकी पचास परसेंट से ज्यादा सही नहीं है तो समझ लीजिए वो स्ट्रेटजी scalping के लिए नहीं है। आपने सही स्ट्रेटजी चूज करनी है, ऐसी स्ट्रेटजी चूज करनी है जो 50% से ज्यादा सही हो, ताकि आपको 10 में से 4 ट्रेड में लॉस हो जाए, 6 ट्रेड में प्रॉफिट हो जाए और आप ओवरऑल प्रॉफिट में रहें। यानी scalping में आपका फोकस होना चाहिए ओवरऑल प्रॉफिट होना, ना कि एक ट्रेड या दूसरे ट्रेड में प्रॉफिट होना। और इसके बाद जो माइंडसेट में सबसे ज्यादा जरूरी है ना, वो है पेशेंस। जनरली लोगों को क्या लगता है, scalping का मतलब है बाय करो निकलो, बाय करो निकलो, लेकिन इस चक्कर में वो क्या करते हैं, वो बार बार मार्केट में घुसते जाते हैं। वो ये नहीं देखते कि अपॉर्चुनिटी जब आएगी तभी मैं एंटर करूंगा। यानी यहां पर आपको दिन भर मार्केट में बैठे रहना है और अपॉर्चुनिटी का वेट करना है। जहां पर आपको लग रहा है कि मोमेंटम आ रहा है, जहां पर आपको दिखाई दे रहा है कि मार्केट बढ़ रहा है, वहां पर आप एंटर कीजिए और वहां पर प्रॉफिट कमाइए, ना कि आप बार-बार मार्केट में बिना सोचे समझे एंटर करें, बार-बार घुसें और दो चार पॉइंट्स लेकर निकल कर आ जाएं। ऑब्वियस सी बात है कि जब आप scalping कर रहे हैं तो वहां पर आपका फोकस है कि आपको थोड़े बहुत दस पंद्रह पॉइंट भी मिल जाएं तो उससे ही आप प्रॉफिट कर लेंगे, लेकिन वो दस पंद्रह पॉइंट मिलने लायक होने चाहिए। तो इस बात पर जरूर फोकस करें। अब जो हमारा नेक्स्ट पॉइंट है, ये मैं आपको एक एग्जांपल से समझाता हूं। देखो, जब आप scalping कर रहे हो तो यहां पे सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट क्या है कि मान लो आपने किसी ट्रेड को सौ रुपए में बाय करना था और आपने सौ रुपए में बाय करने की जगह हो सकता है बाय करने में आपने थोड़ी सी देरी कर दी और आपने उसको एक सौ तीन रुपए में खरीदा। तो यहां पर सोचो आप ऑलरेडी तीन परसेंट तो लूज कर चुके हो।
तीन परसेंट तो आपके हाथ से पहले ही निकल चुका है और आप scalping में चार पांच सात आठ परसेंट ही तो कैप्चर करने जा रहे हो और वहां पर तीन परसेंट आपके हाथ से निकल गया तो ये एक बहुत बड़ा अमाउंट होगा। इसलिए जब आप बाय करने जा रहे हो तो वहां पर अगर आपने सौ में बाय करना है तो वो सौ रुपए में ही बाय होना चाहिए, ना वो एक सौ एक रुपए में बाय हो, ना वो नाइनटी नाइन रुपीज में बाय हो। यानी आपकी टाइमिंग जो है वो बहुत ज्यादा मैटर करती है scalping में। तो टाइमिंग का बिल्कुल ध्यान रखिए। बहुत सारे लोग गलती यही करते हैं कि वो गए तो scalping के लिए थे लेकिन उन्होंने बाय करने में लेट कर दी। मैंने तो आपको एक सौ तीन का एग्जांपल दिया है, लोग ऐसे भी हैं जो एक सौ छह, एक सौ सात में बाय करेंगे और उसके बाद सोचेंगे कि यार अब ये बढ़ेगा, जबकि आधे से ज्यादा तो वो बढ़ चुका है। आपको तो इतने ही पॉइंट्स कैप्चर करने थे ना। तो यहां पर अपनी टाइमिंग बिल्कुल परफेक्ट रखें। इसके साथ ही देखिए, जब आप scalping कर रहे हैं और मैंने आपको बताया कि आपको बहुत सारे ट्रेड में लॉस होगा, तो यहां पर भी रिस्क और रिवॉर्ड का ध्यान रखें। अगर आप सात परसेंट लेने जा रहे हैं scalping में तो ज्यादा से ज्यादा तीन परसेंट का ही रिस्क लें, यानी आपका जो रिस्क टू रिवॉर्ड रेशियो होना चाहिए वो वन इस टू टू का कम से कम होना चाहिए, तभी आप प्रॉफिटेबल रह पाएंगे। अगर किसी में आपका रिस्क ज्यादा है, रिवॉर्ड कम है, तो फिर चाहे कितनी भी ट्रेडिंग कर लो, आखिरी में लॉस ही हो जाएगा। तो क्योंकि अब आपको समझ आ गया है कि आपके लिए करेक्ट टाइमिंग में एंट्री लेना कितना ज्यादा जरूरी है, तो यहां पर मैं आपको कहूंगा कि किसी अच्छे ब्रोकर के साथ ही अपना डीमैट अकाउंट खुलवाएं, क्योंकि आपने देखा होगा कि आजकल ब्रोकर्स के ऐप में बहुत ज्यादा ग्लिच देखने को मिलते हैं और उसकी वजह से जो हम रिटेल ट्रेडर्स हैं हमारा ही नुकसान होता है। तो अच्छे ब्रोकर के साथ आपका डीमैट अकाउंट होना जरूरी है। तो कुछ अच्छे डीमैट अकाउंट के लिंक मैंने आपको डिस्क्रिप्शन में दे रखे हैं, जिनके डीमैट अकाउंट मैं खुद भी यूज करता हूं, तो डिस्क्रिप्शन जरूर चेक कर लीजिएगा। इसके साथ ही यहां पर मैं आपको बता दूं कि देखो, जब आप scalping कर रहे हैं तो वहां पर आप बहुत लंबे टाइम के लिए मार्केट में नहीं घुसे हैं, आपका टाइम पीरियड एक फिक्स है कि आपको जल्दी से मार्केट में निकलना है। तो अगर आप किसी ट्रेड में एंटर कर रहे हो और उसके बाद आपको दस पंद्रह मिनट या बीस मिनट का टाइम उस ट्रेड में लग जा रहा है, तो इसका मतलब है कुछ ना कुछ तो आपकी स्ट्रेटजी में कमी थी, आपके एनालिसिस में कमी थी, तभी तो आप इतने लंबे टाइम के लिए मार्केट में फंस चुके हो। अदरवाइज आप स्कैल्प करने गए थे, आपको दो चार मिनट के अंदर निकल जाना चाहिए था मार्केट से, लेकिन आप पंद्रह मिनट बीस मिनट तक अगर मार्केट में फंसे रह रहे हो तो कहीं ना कहीं पे आपके एनालिसिस में कमी है और हो सकता है कि आपने एनालिसिस सही से नहीं करा तो अचानक से मार्केट में एक नेगेटिव मूव देखने को मिल जाए और आपकी सारी कैपिटल चली जाए। इसलिए जब आप scalping कर रहे हैं तो वहां पर टाइम एग्जिट का भी ध्यान रखें, यानी अगर मान लीजिए आपको दस मिनट तक कोई भी मूवमेंट देखने को नहीं मिलता है तो वहां पर आप दस मिनट के बाद अगर आपको कोई भी प्रॉफिट नहीं हो रहा है तो भी वहां से एग्जिट कर जाएंगे, तो आपके लिए बेटर रहेगा। अब इसमें हो सकता है कि एक दो बार आपके हाथ से बड़ा मूव निकल जाए और तब आप मुझे बोलो कि आपने कहा था आपकी वजह से मुझे नुकसान हो गया, लेकिन सोचो अगर आपका एनालिसिस गलत है और वहां पर एक बार भी नेगेटिव मूव आ गया तो आपका बहुत ज्यादा जो कैपिटल है उसका लॉस हो सकता है और जो बहुत सारे ट्रेड में कमाया होगा वो एक बारी में जा सकता है। तो इस बात का ध्यान रखिएगा। मैं उम्मीद करता हूं आपको वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई है तो लाइक जरूर कीजिएगा। इस तरीके की और वीडियोस देखने के लिए चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा और कुछ अच्छे डीमैट अकाउंट के लिंक मैंने आपको डिस्क्रिप्शन पे दे रखे हैं, तो डिस्क्रिप्शन जरूर चेक कर लीजिएगा। धन्यवाद।